अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, आज हम एक और इंटरेस्टिंग किस्म का लिटरेचर रिव्यू से एक स्टडी लेकर आए हैं। उस स्टडी के अंदर ये बताया गया है कि वो कौन से मोस्ट सपोर्टिंग फीचर हैं ई बुक्स के अंदर जो बच्चों की रीडिंग और इमर्जेंट लिटरेसी स्किल्स को सपोर्ट कर सकते हैं। तो ये जो स्टडी है ये बुनियादी तौर पे लिम्बर्ग ने की थी और 2010 की स्टडी है। आ, इस स्टडी को उन्होंने कैसे किया और कैसे फाइंड आउट किया कि वो कौन से फीचर हैं। सबसे पहला फीचर जो उन्होंने फाइंड आउट किया उसको हम कहते हैं Bi-Modal Text. डेबरा लिम्बर्ग ने स्टडीज़ जो हैं वो मल्टीपल स्टडीज़ कैरी आउट की जिससे वो ये जानना चाहती थी कि आखिर जो बच्चे हैं वो जब स्क्रीन के ऊपर देखते हैं तो वो इन्फॉर्मेशन को पिक कैसे करते हैं, आ, उन्हें पता कैसे चलता है कि हमें कहाँ से इन्फॉर्मेशन मिलेगी और उनको कैसे याद रहता है। सो आ, उसके अंदर जो एक इम्पॉर्टेंट फीचर उन्होंने फाइंड आउट किया वो था हाईलाइटिंग का फ़ीचर। और ये सिर्फ उन्होंने इलेक्ट्रॉनिक बुक से या ई स्टोरी बुक से ही नहीं फाइंड आउट किया था। आ, अभी हम देखते हैं कि और कहाँ से उनको ये फ़ीचर मिला कि यहाँ ये हाईलाइटिंग का फ़ीचर एक इम्पॉर्टेंट फ़ीचर है। सो, इसको हम Bi-Modal Text भी कहते हैं, जिसके अंदर वर्ड्स जो हैं वो हाईलाइट हो जाते हैं। ऑडियो नरेशन भी हो सकती है कि जब आवाज़ जा रही हो जहाँ जिस जिस वर्ड और सेंटेंसेस से वो वो वर्ड जो है लाइट अप हो जाता है या हाईलाइट होके या बोल्ड होके आपको नज़र आता है। और आ, इसके ऊपर उनका मेन फोकस था। सो, उन्होंने एवेलुएट किया कि जो बच्चे हमारे हैं उनकी जो जब वो टेलीविज़न सीरीज़ को वो देख रहे थे, एक स्पेशल टेलीविज़न सीरीज़ थी और उसके अंदर आ, कुछ स्पेसिफिक फ्रेजेस थे जो हाईलाइट हुआ करते होते थे। सो, वो जो टेलीविज़न सीरीज़ थी डेफिनेटली वो किसी लैंग्वेज डेवलपमेंट से रिलेटेड ही थी और जब उसके अंदर वर्ड्स हाईलाइट होते थे तो आ, वो ये देखते थे कि जी बच्चों की इस पर अटेंशन ज़्यादा फोकस होगी और ज़्यादा बेहतर समझ आएगी। अब जो उन्होंने स्टडी की तो उसमें ये पता चला कि वो सीरीज़ जिन बच्चों ने देखी उन बच्चों ने किंडरगार्टन के और प्री स्कूल के टेस्ट में प्री स्कूलर ने जब देखी तो जब वो किंडरगार्टन के अंदर आए तो उन्होंने अपने टेस्ट में एक्सेल किया और उनकी एक्चुअली लिंग्विस्टिक अंडरस्टैंडिंग, वर्ड्स की अंडरस्टैंडिंग और जो उनकी लिटरेसी स्किल्स थी वो उन बच्चों से बेहतर थी जिन्होंने ये सीरीज़ नहीं देखी थी। अब उस सीरीज़ में क्या था, क्या ऐसा स्पेशल फीचर था जो बच्चों की लिटरेसी स्किल को बेहतर तरीके से बुनियाद दे सका, और उन्होंने फाइंड आउट किया कि वो हाईलाइटिंग थी। आ, फिर आ, उन्होंने क्या किया कि बच्चों की आ, जो आई ट्रैकिंग टेस्ट जो है उसको चेक किया, वो किया और उसके अंदर उन्होंने एक टेलीविज़न प्रोग्राम लिया। प्रोग्राम के अंदर वो ये देख रहे थे कि बच्चों की जो अटेंशन है बुनियादी तौर पे वो किस तरीके से जो हाईलाइटेड टेक्स्ट है उसके ऊपर जाती है और बच्चों की आई ट्रैकिंग की कि उनका आई बॉल कैसे मूव करता है और उससे पता चलाया कि उनकी अटेंशन इसमें मौजूद है या नहीं है।
सो, हमारे पास जो इस वक्त स्कूल्स में अगर ई बुक्स अवेलेबल हैं तो उन बुक्स के अंदर बहुत से फ़ीचर्स जो हैं वो अवेलेबल है और हाईलाइटिंग का फ़ीचर भी अवेलेबल है। हाईलाइटिंग का फ़ीचर जो है वो एक्सपेंसिव फ़ीचर है, आ, वो आ, हर किताब के अंदर मौजूद नहीं होता आ, और ये बहुत ही अच्छा है कि जो छोटे बच्चों की किताबें होती हैं उनके अंदर ये फ़ीचर मौजूद हो। आ, बच्चे जो हैं वो प्रेस कर सकते हैं किसी भी वर्ड को जिससे वो वर्ड बड़ा हो सकता है आ, और उसको सुन सकते हैं, सेंटेंस के अंदर उसकी मज़ीद एक्सप्लेनेशन सुन सकते हैं, डिजिटल नरेटर जो है वो उसको एक्सप्लेन कर सकता है। और ये भी हो सकता है कि हर उसका जो लेटर है वो अलग अलग हो के हाईलाइट हो जिससे उनको उसकी स्पेलिंग समझ आ जाए। मुख्तलिफ़ किस्म के फ़ीचर हैं जो हाईलाइटिंग के अंदर मौजूद हैं। तो इसका मतलब ये हुआ कि जो हमारे मुख्तलिफ़ ई बुक्स हैं वो सिर्फ हाईलाइटिंग एक फ़ीचर नहीं है, उसकी मुख्तलिफ़ क्वालिटीज़ हैं, उसके मुख्तलिफ़ किस्म के लेवल्स हैं। आपको एक सिंपल हाईलाइट भी हो सकता है और उसमें और एडेड फ़ीचर्स भी मौजूद हो सकते हैं। सो, और एडेड जो फीचर मौजूद होते हैं उनके अंदर ये भी होता है कि जब हम क्लिक करते हैं किसी वर्ड को तो उसकी प्रोनाउंसिएशन, उसका साउंड भी सामने आ जाता है, वो वर्ड एकदम बड़ा होके आता है, उसका एक एक लेटर अलग होके आता है और जिस तरीके से आ, वो लेटर कंबाइन हुआ होता है मल्टीपल साउंड से, वो साउंड फीचर भी हमें नज़र आना शुरू हो जाता है। सो स्टडीज़ हमें ये बताती हैं कि ये इंटरेक्टिव फीचर हाईलाइट का और एडल्ट की सुपरविजन दोनों अगर मिल जाएं तो बच्चों की रीडिंग प्रोफिशिएंसी बहुत ही अच्छी तरीके से डेवलप हो सकती है, उनकी वोकैबुलरी बहुत अच्छी तरीके से डेवलप हो सकती है, उनकी ओरल कम्युनिकेशन स्किल्स भी बहुत अच्छे तरीके से डेवलप हो सकती हैं। आ, लेकिन ऑफ कोर्स जहाँ बहुत सी क्वालिटीज़ होती हैं किसी भी फ़ीचर के अंदर, वहाँ उसके कुछ नुकसानात भी मौजूद हो सकते हैं। सो, कुछ नुकसानात आइडेंटिफाई किए गए हैं बारबरा ने अपनी रिसर्च के अंदर, और वो क्या है कि कई दफ़ा जो हमारे इंटरेक्टिव फ़ीचर्स होते हैं जब ये बनाए जा रहे होते हैं सॉफ्टवेयर में तो उन्हें प्रॉपरली पढ़ा नहीं जाता या देखा नहीं जाता, तो उसके अंदर जो डिक्शनरीज़ हैं या हाईलाइटेड फ़ीचर्स हैं आ, कई दफ़ा उनके साउंड कंफ्यूजिंग होते हैं। जैसे कि हमारे यहाँ पाकिस्तान में जब भी हम कोई अंग्रेज़ी की किताबें हमारे सामने आती हैं और अगर वो इंटरेक्टिव बुक्स हों तो कोई बहुत से वर्ड्स ऐसे वर्ड्स हैं जो कि इंग्लिश ग्रामर में या इंग्लिश लैंग्वेज में किसी और तरीके से प्रोनाउंस होते हैं और ब्रिटिश लैंग्वेज में किसी और तरीके से प्रोनाउंस होते हैं। आ, जैसे कि शेड्यूल और स्केजुलिंग, ये दोनों एक ही वर्ड है पर इनकी प्रोनाउंसिएशन बिल्कुल डिफरेंट है सिर्फ ब्रिटिश और अमेरिकन की वजह से। आ, इसके अलावा जो एक इंपॉर्टेंट फीचर आता है कि अगर खुद सॉफ्टवेयर ने ही गलत वर्ड को प्रोनाउंस किया और उसको सेव कर लिया हो तो बच्चों को उससे भी कन्फ्यूजन होती है। तो इसका मतलब ये हुआ कि हम सॉफ्टवेयर पे हंड्रेड परसेंट रिलाई नहीं कर सकते। टीचर जब सॉफ्टवेयर इस्तेमाल करते हैं और उसमें हाईलाइटिंग फ़ीचर एक अच्छा फ़ीचर है तो एक दफ़ा उस फीचर को ख़ुद भी यूज़ करके देखना चाहिए कि उसमें जितनी प्रोनाउंसिएशन, साउंड्स या भी जो भी ग्रामेटिकल एलिमेंट्स हैं वो सही भी हैं या नहीं।